जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 7 दिसंबर और 8 दिसंबर 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के परिवर्तन होंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, आपके किस भाव में बैठेगा और उस ग्रह का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपके जीवन से जुड़े प्रत्येक क्षेत्र पर कैसा होगा, शिक्षा, आपका करियर, आपकी नौकरी, आपका दुकान, आपके व्यापार, हर चीज में कैसे परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। तो पहले हम बात करेंगे 7 दिसंबर के बारे में कि 7 दिसंबर को क्या तिथि होगी, क्या योग होगा और क्या चंद्रमा की स्थिति होगी, क्योंकि ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। 7 दिसंबर मंगलवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है। इस चतुर्थी तिथि को विनायक चतुर्थी या फिर गणेश चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। पूर्व साढ़ा नक्षत्र रहेगा, वृद्धि नाम का योग बनेगा। चंद्रमा की स्थिति सुबह 8 बजे से मकर राशि में होगी। मकर राशि में पहले से ही शनि बैठे हुए हैं, तो चंद्र और शनि की युति होगी। सूर्य वृश्चिक राशि ज्येष्ठ नक्षत्र में है। रवि योग बनेगा इस दिन। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक। 8 दिसंबर का दिन बुधवार का दिन है और ये <clears throat> शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है, श्रवण नक्षत्र रहेगा। ध्रुव नाम का योग बनेगा। चंद्रमा मकर राशि में है, सूर्य ज्येष्ठ नक्षत्र वृश्चिक राशि में है और इस दिन शुक्र का भी राशि परिवर्तन होगा। शुक्र अपनी राशि बदलेंगे, धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। शुक्र और चंद्र के एक साथ आने से लक्ष्मी नारायण योग बनेगा। साथ में शनि भी बैठे हुए हैं तो शनि का प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। अभिजीत मुहूर्त इस दिन कुछ नहीं है और रवि योग भी इस दिन बनने वाला है। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। तो पहले बात कर लेते हैं हम 7 दिसंबर के बारे में। 7 दिसंबर का दिन आपका जो स्वभाव है वो बड़ा ही विनम्र रहेगा और आपके इस स्वभाव की कई लोग आपकी अच्छी खासी तारीफ भी कर सकते हैं, जिससे मन में बड़ी एनर्जी होगी, आत्मविश्वास होगा, बड़े कॉन्फिडेंट रहेंगे आप अपने कामकाज को लेकर। अगर कोई आज आपसे उधार मांगने वाला आता है तो आपको ऐसे लोगों को नजरअंदाज करना होगा। भावनात्मक तौर पर आपका आज फायदा उठाया जा सकता है, तो उसका आपको थोड़ा सा ध्यान जरूर रखना है। बाकी समय, ग्रह नक्षत्रों की स्थिति आपके पक्ष में है, जो आज के लिए आपके लिए लाभदायक स्थितियों को निर्मित कर रही है।
कुछ लोगों को आज अप्रत्याशित लाभ प्राप्ति के योग भी बने हुए हैं। अचानक से चीजें बदलने होंगी, अचानक से आ, कुछ ऐसी योजनाएँ बना सकते हैं कि आप दोस्तों के साथ शाम का समय बाहर घूमने जाएँ, अपने कार्यक्षेत्र में कुछ परिवर्तन देखेंगे, अपने कार्यक्षेत्र में परिस्थितियों को बदलता हुआ देखेंगे। आज परिस्थितियाँ आपके पक्ष में आने लगेंगी। आपका चुंबकीय व्यक्तित्व होगा, जिंदा दिल व्यक्ति हैं आप और इसीलिए आज आप सबके आकर्षण का केंद्र बन सकते हैं। दिन बहुत ही उत्तम है आपके लिए। आज के दिन अगर आप थोड़ी सी भी कोशिश करते हैं तो आपका जो वैवाहिक जीवन है, जो आपका पारिवारिक जीवन है, वो सबसे विशेष दिनों में से एक हो सकता है। तो ऐसे समय का आपको जरूर फायदा उठाना चाहिए। वित्तीय स्थिति यानी आर्थिक स्थिति की बात करें तो ये समय आपके वित्तीय स्थिति के लिए बहुत अच्छा है। स्थितियाँ काफी अच्छी रहेंगी। सही योजना बनाना और भविष्य में इन योजनाओं पर अमल करना आपके लिए अच्छा वक्त का निर्माण करेगा। सही बजट बनाना और उस बजट के आधार पर आपको खर्चा करना यह आपके अच्छे बैंक बैलेंस की निशानी होगी। आप ये महसूस कर पाएँगे कि आप जो अतिरिक्त प्रयास करते हैं, ये प्रयास आपको अच्छी सफलता दिला सकता है, आपके करियर में एक उछाल लेकर आ सकता है। जहाँ तक आपके करियर या आपकी स्कूल शिक्षा की बात है तो आज आपको किसी की सलाह मशवरा लेने की जरूरत पड़ सकती है और अगर कोई अच्छा सलाहकार आपको सलाह दे तो उसकी सलाह जरूर माने, उनसे बात करने में बिल्कुल भी संकोच ना करें। ध्यान रहें, जब कोई अच्छी सलाह देता है तो उसकी सलाह मानकर उस पर आपको अमल करना चाहिए। जीवन में बहुत काम आती है। कई बातें ऐसी होती हैं जो दूसरों के समझाने पर समझ में आती हैं और ये स्थितियों को बदल देती हैं। दोस्तों का रुख आपकी तरफ होगा, उनकी वफादारी आपके साथ होगी। आज आप उनके साथ कुछ ज्यादा ही एनर्जेटिक रहेंगे और एक दूसरे की मदद के लिए भी तैयार रहेंगे। कुछ लोग आपको अच्छी सलाह देंगे और ये सलाह आपके काम आएगी। हाँ, एक चीज का ध्यान जरूर रखना है कि जल्दबाजी में निवेश नहीं करना है। अगर मुमकिन हो तो हर चीज को अच्छे से परखें और तब उस पर काम करें। अपने फैसले दूसरों पर ना थोपें, इसका भी ध्यान रखें। और प्रेम के नजरिए से दिन जो है वो ठीक ठाक रहेगा। अगर आप राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो आज राजनीति के क्षेत्र में आपको अच्छी स्थितियाँ देखने को मिलेंगी। कुछ अच्छे लोगों से मेल मुलाकात हो सकती है। आज ज्यादातर चीजें आपके पक्ष में झुकी हुई नजर आएँगी। खरीदारी का भी समय है, कुछ सामान की खरीदारी भी कर सकते हैं। रुके हुए काम भी पूरे होंगे आपके। दिन जो है काफी अनुकूल रहेगा। ये दिन मंगलवार का दिन है तो हनुमान जी को बेसन के लड्डू जरूर चढ़ाएँ। बेसन के लड्डू चढ़ाने से हनुमान जी का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा और आपके जो दाम्पत्य जीवन में कुछ भी किसी भी तरह का तनाव चल रहा था तो उस तनाव से आपको मुक्ति मिलेगी। अब बात करते हैं हम 8 दिसंबर के बारे में।
इस दिन एक बड़ा परिवर्तन है, शुक्र का राशि परिवर्तन। शुक्र इस दिन मकर राशि में प्रवेश करेंगे, शनि के साथ युति करने वाले हैं। चंद्रमा भी यहाँ है तो लक्ष्मी नारायण योग भी बना है। और ये जो स्थिति है, ये आपके रिश्तों को संजोने का कार्य करेगी। कुछ ऐसे रिश्ते जो टूटने की कगार पे हैं या टूट चुके हैं या कुटुंब में किसी तरह की परेशानियाँ चल रही हैं तो ऐसे रिश्तों को आप बचाने की कोशिश आज के दिन कर सकते हैं। कार्यक्षेत्र में जो बाधाएँ थी, वो बाधाएँ समाप्त होंगी। हाँ ऑफ़िस में आज देर तक काम करना पड़ सकता है। घर में बड़ों से आज किसी बात को लेकर बहसबाजी हो सकती है तो वहाँ थोड़ा सा अपनी वाणी पर कंट्रोल करना होगा, धैर्य रखना होगा, धैर्य से बातें करनी होंगी। कुछ लोग आपकी एडवाइस से आज असहमत हो सकते हैं तो उसके लिए भी तैयार रहें। और किसी दूसरे के पैसों के विवाद में ना पड़ें। पैसों के विवाद में पड़ने से आप फंस सकते हैं, आपकी जो आपका व्यक्तित्व है उस पर किसी ना किसी तरह का लांछन लग सकता है, तो उस चीज़ का भी ध्यान रखें। बाकी आपकी परेशानियाँ काफ़ी हद तक हल होती हुई दिखाई देंगी। शादी के लिए जो शादी योग्य हैं, इस राशि के जातक हैं, तो उनके लिए शादी के प्रस्ताव आ सकते हैं और साथी पाने का ये सही समय आपके लिए है। आपकी कुछ इच्छाएँ आज के दिन पूरी हो सकती हैं, तो इस जीवन का आनंद ज़रूर लें। परिवार के सदस्य आपके सलाह, आपको आज कुछ सलाह दे सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगी। बाकी जो दुकानदारी से जुड़े लोग हैं, उनके लिए ये दोनों ही दिन बहुत अनुकूल होने वाले हैं। शुक्र की कृपा से माँ लक्ष्मी आपके द्वार पर दस्तक देगी। आपकी इनकम में आज या इन दोनों ही दिनों में पहले से बेहतर आपकी इनकम में बढ़ोतरी होती हुई दिखाई देगी, जिससे मन प्रसन्न रहेगा। अब स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए दोनों ही दिन अच्छे रहने वाले हैं। दोनों दिनों में आप माँ लक्ष्मी की उपासना करें, माँ लक्ष्मी की कृपा से सब कुछ अच्छा होगा। शुक्र की उपस्थिति आपके लिए बहुत उत्तम रिज़ल्ट लेकर आएगी। उपाय की बात करते हैं। उपाय के तौर पर जो सतनाज होता है, सात तरह का अनाज, वो आज किसी धार्मिक स्थान में दान करें। इससे आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।